तमाम प्रकरण और उत्पीड़न से परेशान शहर के सभी नामचीन मिठाई विक्रेता बुधवार से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर जा रहे हैं। दरअसल मामला एक अधिवक्ता से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। बुधवार से लोगों के घर में मिठाई की मिठास बंद हो सकती है। उत्पीड़न से परेशान सभी मिठाई विक्रेता कलेक्ट्रेट में अपनी परेशानी लेकर सिटी मजिस्ट्रेट से मिले। क्या है पूरा मामला, आपको बताएंगे अपनी इस रिपोर्ट में।
दुर्भाग्यपूर्ण वाकया दाऊजी मिष्ठान भंडार संजोस कॉलेज की दुकान पर हुआ। किन्हीं अधिवक्ता द्वारा, जिनका नाम विनोद गौतम बताया जा रहा है, वरुण गौतम बताया जा रहा है, उन्होंने पाँच छः दिन पहले कोई मिठाई ली होगी। उसमें उन्होंने कहा सेल्समैन से कि तू बेटा आठ सौ अस्सी रुपये के पाँच सौ रुपये ले ले। सेल्समैन बोला बाबूजी मैं नौकर आदमी हूँ, मालिक कुछ भी कर सकता है। अच्छा तू नौकर, मैं तो दिखाऊंगा नौकरी क्या होती है, और तू मुझे पूरे आठ सौ अस्सी रुपये काट और तेरी मैं फूड विभाग से कंप्लेन करता हूँ। आज वो पाँच छः दिन बाद किसी अधिकारी, फूड अधिकारी को लेके उनको भी गलत बात कह के वो बेचारे अधिकारी भी सकते में आ गए कि जी मुझसे क्या क्या कहलाए और क्या करवा रहे हैं। तुरंत आती अधिकारी से कहने लगे जाओ इनके दस बारह बेटा सबके सब बिल भरो। अधिकारी बोले भाई बात बताओ जी बात क्या है, तो बात पूरी जानकारी हुई। सेल्समैन बेचारा कहाँ है वो।
उन्हें बाबूजी आए थे शाम के टाइम पे पाँच छः दिन पहले, एक किलो पिन्नी लड्डू और ग्यारह राजू लिए थे। टोटल उसका अमाउंट हुआ था आठ सौ अड़सठ रुपये। तो मोते बोले मैं फूड वालों के लिए यहाँ ले जा रहा हूँ, इसमें कितना डिस्काउंट होगा? मैं बाबूजी इसमें मुझे आठ सौ बीस रुपये दे दो। तो बोले नहीं और और बताओ। मैं बाबूजी आठ सौ दे दो। तो बोले नहीं मैं पाँच सौ रुपये दूंगा। मैं ऐसा बाबूजी मैं नहीं ले पाऊँगा, हमारे मालिक साहब से बात करा दो, आप चाहे फ्री में ले जाओ। अरे तू नहीं दे रहा तो पूरे पैसे साठ अस्सी हज़ार आठ सौ अड़सठ रुपये मैं तेरे से वसूल कर लूँगा इस हफ्ते में, ये उन्होंने मेरे को बोला था। मैं बाबूजी आप मुझे पैसे पूरे दे दो, आप देना चाह रहे हो तो, नहीं तो आठ सौ रुपये दे दो। बोले पूरे पैसे साठ और पतला बिल दे। बिल मेरे से लेके गए हैं सारी चीज़, और बाद में बता रहे हैं मेरी तबीयत ख़राब हुई, ना मिठाई है ना कुछ भी है, तो सिगरेट पी रहे थे आज भी और पहले भी उस दिन भी।
मगर समस्या इस प्रकार की है कि अगर सभी लोगों से एक एक हज़ार रुपये के पाँच पाँच सौ रुपये लेने लगेंगे तो दुकानदार क्या करेगा। तो ये सरासर गलत है। आज हम कलेक्ट्री में डी एम साहब के सभागार में यहाँ आए थे, उनकी अनुपस्थिति में सिटी मजिस्ट्रेट साहब से मिले और सभी ने ये निर्णय लिया है कि सुबह ज्ञापन देने के लिए डी एम साहब के यहाँ आएंगे और जो भी इनकी अपनी कार्रवाइयाँ होंगी वो उनसे साहब को अवगत कराएंगे। ये एक तरीके का बिल्कुल गलत है। मैं तो कहता हूँ कोई अधिवक्ता हो, आम आदमी हो, सरकारी आदमी हो, कोई भी आदमी हो, इस तरीके से उसको ये नहीं सोचना चाहिए कि कोई एक हज़ार के पाँच सौ रुपये ले ले, अन्यथा उसके ऊपर फूड डिपार्टमेंट कार्रवाई करेगा। इस तरह का दुरुपयोग और इस तरह का जो रिसर्च चल रहा है कुछ लोगों के, ये बिल्कुल गलत दिशा में जा रहा है। इसको प्रशासन को तुरंत रोकना चाहिए और फूड डिपार्टमेंट से भी निवेदन है कि शिकायतकर्ता की शिकायत को असली, जब तक असली ना हो, जब तक कार्रवाई के लिए नहीं आना चाहिए।
आज का जो वाक्या हुआ इस पर सब मिठाई विक्रेता हम लोग इकट्ठे हुए हैं और इस कार्यक्रम की इस व्यवस्था को दोबारा पुनरावृत्ति ना हो, इसलिए हम लोग इकट्ठे हुए और ये आह्वान किया गया है कि ये दिवाली बाद पिछले आठ दस दिन बारह दिन से जो लोगों का, उपभोक्ताओं का जिस तरह उत्पीड़न कर रहे हैं व्यापारियों का, उसको रोकने के लिए एक प्रयास किया जा रहा है। और उसमें ये निश्चय किया है कल सभी प्रतिष्ठान अपने बंद रखेंगे और उसके बाद जैसा भी ज्ञापन देने के बाद जैसा भी प्रशासन हम लोगों को निर्देश देगा उस हिसाब से हम आगे की रणनीति तय करेंगे।
हुआ ये था, एक वकील साहब आए थे, उनको आठ सौ अड़सठ की जगह पाँच सौ रुपये देने थे। कह रहे फूड विभाग में मिठाई ले जा रहा हूँ। लड़के ने कही सर आपका मान सम्मान करते हुए मैं आठ सौ रुपये ले सकता हूँ, इससे कम नहीं ले पाऊँगा। तो उनने फिर टुनक में कही कि आठ सौ अड़सठ पूरे काट और तेरे को तो मैं अब मैं देख लूँगा। तो वो आज देखने आ गए, फूड अधिकारी को संग लेके आ गए और कह रहे साहब पूरी दुकान की मिठाई के सैंपल भरो इनके। हाँ, हम मेरी दुकान पे आए थे, सेंट जॉन्स वाली दुकान पर।
सालों से आता रहा है, लेकिन इस समय पिछले शायद दो महीने से ये प्रकरण बहुत ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है। ये काकस चल रहा है और मुझे लगता है मल्टीनेशनल कंपनियों का बनाया हुआ जाल है ये। ये छोटे छोटे हलवाइयों को, जो हम जैसे लोग जो सैकड़ों लोगों को व्यापार दे रहे हैं, हमारी वजह से जिन लोगों के घर और रोजियाँ चल रहे हैं, उन सबका उत्पीड़न करने के लिए ये कार्य हो रहा है। और आज ये नहीं सोच रहा है कि एक आदमी पूरे दिन सुबह शाम तक मेहनत करके कितने लोगों को व्यापार देता है, कितने लोगों को रोजगार देता है, कितने घरों का चूल्हा चल रहा है। कल ही कल दुकान बंद होने से कितने लोगों के घर के चूल्हे नहीं चलेंगे। इतनी लेबर है जिसके पास तनख्वाह नहीं पहुंचेगी, वो कल कहाँ से खाएगी? उसका जवाब भी तो आज सरकार को देना पड़ेगा।
मैं संदीप अग्रवाल देवीराम स्वीट से। आज जो प्रकरण हुआ है उसमें सभी ने एकजुटता दिखाते हुए कल बाजार बंद करने का आह्वान करा है, जिसमें कि सभी लोग एकजुट होकर सभी ने तैयारी शुरू कर दी है बाजार बंद कराने की। और जो अभी एक कॉकस टाइप को जो चल रहा है, अभी आठ दिन से हमारे नाम से एक वीडियो फेक हुआ, उसका मार्केट में बहुत फ़र्क आया, उसकी वजह से लोगों ने ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया दुकानदारों को, उसका जो है बहुत फ़र्क आया है बाजार में। मेरा सभी लोगों से अनुरोध है कल अपने अपने सब प्रतिष्ठान बंद रखें।